कहानी की शुरुआत होती है सन 1964 सी जहां न्यू यूज़ वर्ल फेर में एक बच्ची को दिखाया जाता है जिसका नाम फ्रेंक वॉल्टर है फ्रेंक का दिमाग बहुती इनोविटिव होता है उसने एक जेट पैक बनाया है वो उस जेट पैक को लेकर डेविड निक्स के पास जाता है डेविड उससे पूछता है क्या तुम्हारा जेट पैक काम करता है फ्रेंक कहता है मेरा जेट पैक काम तो करता है लेकिन सही से नही यहाँ पर एक लड़की भी होती है जिसका नाम एथीना है वो फ्रैंक के काम से बहुत परभावित होती है लेकिन टेविड उसके काम को पूरी तरह से रिचेक कर देता है फ्रैंक बाहर जब उदास बैठा होता है तो उसके पास एथीना आती है वो उसे एक लेपल पिन देती है और कहती है कि तुम मेरे पीछे पीछे आना फ्रैंक उससे पूसता है कि तुम कौन हो एथीना कहती है कि मैं भविश्य हूँ इसके बाद फ्रैंक उसके पीछे एक बोट से जाता है और जब उसकी बोट एक टनल के अंदर जाती है तो वहाँ पर एक लेजर लाइट फ्रैंक के लेपल पिन को जो उसे एथीना ने दी थी उसे स्कैन कर दी है इसके बाद एक गेट खुलता है जिससे उसकी बोट नीचे जाती है और एक अचीब से कमरे के सामने रुक जाती है और जब वो उस कमरे के अंदर जाता है तो उसे पता चलता है कि ये कमरा नहीं बलकि एक लिफ्ट है वो उसे नीचे ले जाती है फ्रैंक कहा से बाहर निकलता है तब ही यहाँ पर दो रोबोट साथ हैं जो फ्रैंक को स्कैन करते हैं वो फ्रैंक के जेट पैक को भी देखते हैं और उसके जेट पैक में जो भी कमिया होती है रोबोट पूरी तरह से उसे ठीक कर देता है तब ही यहाँ पर फ्रैंक को दो लोग देख लेते हैं फ्रैंक उनसे डर कर नीचे गिर जाता है और जब वो लगातार जमीन की तरफ गिर रहा होता है तब ही वो अपने चेट पैक को पकर लेता है जिसे स्टार्ट करके उस जमीन पर गिरने से बच जाता है इसके बाद फ्रैंक एथिना के पास जाता है एथिना उसे बताती है कि इस जगा का नाम है टुमोरो लैंड अब इस बात को कई साल बीच जाते हैं फ्रैंक टुमोरो लैंड में रहते रहते अब बूड़ा हो चुका है और ये वक्त होता है सन 2015 का जहां अर्थ पर एक लड़की को दिखाया जाता है जिसका नाम केसी है केसी नासा के लाँच प्रोग्राम में जान बुच कर बार बार खराबी ले आती है क्योंकि उसके पता नासा में एंजिनियर है और अगर ये लाँच हो गया तो उसके पता की जौब छूड जाएगी एक बार केसी जब नासा के लाँच प्रोग्राम में खराबी कर रही होती है तो उसे पखड लिया जाता है पुलिस उसे अरेस्ट कर लेती है अगले दिन जब उसे छोड़ा जाता है तो उसके सामान में एक लेपल पिन भी होती है ये लेपल पिन ठीक वैसे ही होती है जैसे आज से कई साल पहली सन 1964 में फ्रेंक को मिली थी जैसी कैसी उस पिन को हाथ लगाती है तो वो टुमोरो लैंड पहुँच जाती है ये दुनिया देखकर वो पूरी तरह से चौक जाती है यहाँ पर सब कुछ बहुत आधुनिक होता है इस दुनिया में कैसी सब को देख सकती है लेकिन कैसी को कोई भी नहीं देख सकता और तभी उसकी पिन में reverse counting होना शुरू हो जाती है यानि कि उसकी पिन की जो बैटरी है वो डाउन हो रही है और जैसी पिन की बैटरी खत्म होती है वो वापस अपनी दुनिया में आ जाती है कैसी पूली तरह से हैरान होती है कि उसके साथ ये क्या हुआ वो वापस अपने घर चाती और अपने भाई को सब कुछ बताती है ये दोनों की दोनों इंटरनेट पर पिन को सर्च करना शुरू करती है और इंटरनेट पर इन्हें वैसा ही पिन दिख जाता है जिस पर एक एड्रस होता है और कैसी उस अड्रेस पर पहुंच जाती है ये एक शौप होती है और जब कैसी शौप के ओनर्स को पिन दिखाती है तो पूरी तरह से हैरान हो जाती है वो कैसी से पूसते कि तुम्हें पिन कहां से मिला कैसी कहती है कि मुझे नहीं पता वो केसी से पूछने क्या तुम उस चोटी लड़की से मिली केसी कहती है मुझे किसी के बारे में कुछ भी नहीं पता और जब केसी उनकी बातों का जवाब नहीं दे पादी तो वो दोनु के दोनु केसी के ओपर हमला कर दे थे पर इससे पहले कि वो केसी को मारते हैं, यहां पर एथीना आ जाती है वो केसी को बचाने के लिए शौप के ओनर से लड़ती है और लड़ाई के दौरान वो एक के गर्दन उखार देती है और यहां में पता चलता है कि शौप के जो ओनर्स थी, वो रोबोर्स थी और जैसे केसी और एथीना शौप से बाहर निकलते हैं, यहां पर एक रोबोट अपने आपको ब्लास्ट कर देता है एथीना यहां से कार चुराती है और केसी को इस जगा से लेकर निकल जाती है एथीना वो ही है जिसने सन 1964 में फ्रैंक को पिन दिया था आज भी वो उतनी है, क्योंकि एथीना इनसान नहीं है, वो भी एक रोबोट है एथीना केसी से कहती है कि मैं भी एक रोबोट हूं, जो पिन तुम्हें सामान के साथ मिला था वो मैंने रखा था वो मेरा आखरी पिंथा और टुमोरो लेंड कोई भ्रहम नहीं बलकि वो एक सच्चाई है मेरा काम है पृत्थी से ऐसे लोगों को टुमोरो लेंड लेकर जाना जिनके अंदर टैलेंट है जो कुछ करना चाते हैं ताकि वो टुमोरो लेंड जाकर नएने चीज़े बनाए नएने अविश्कार करें और तुमें भी टुमोरो लेंड के लिए चुना गया है अगली सुबा अथिना केसी को फ्रैंक के घर के बाहर चोड़ कर चरी जाती है और जब केसी फ्रैंक के घर जाती है और उसे उपिन दिखाती है जिसे चूने के बाद वो टुमोरो लेंड पहुँच गई थी तो फ्रैंक भार आता है और उसे कहता है कि तुम अपने घर वापस चले जाओ पर केसी टुमोरो लेंड जाना चाती है इसलिए वो उसके घर के बाहर बैठी रहती है रात को फ्रैंक अपनी स्क्रीन पर देखता है कि उसके घर की तरफ एक जलतावा बुल्डोजर आ रहा है वो भागतावा भार जाता है और एक एडवांस मशीन के साथ वो उस पूरे बुल्डोजर को वहीं पर जमा देता है तब ही किसी उसके घर के अंदर चली जाती है और दर्वाजा अंदर से बंद कर लेती है फ्रैंक उसे दर्वाजा खोलने के लिए कहता है पर किसी कहती कि जब तक तुमुझे टुमॉरो लैंड नहीं ले जाओगी मैं दर्वाजा नहीं खोलूँगी केसी वहाँ पर बहुत से आधोनिक चीज़े देखती है और जब वो एक कमरे के अंदर जाती है तो वहाँ पर बहुत सारी स्क्रीन्स होती है जिन पर धरती के विनाश के अलग-लग स्टेजिस चल रहे होते हैं साथ ही यहाँ पर साट दिनों का एक रिवर्स काउंट भी चल रहा होता है यानि कि साट दिनों में धरती खत्मोने वाली है तब ही फ्रैंक अंदर आ जाता है और वो केसी को यहाँ से जाने के लिए कहता है केसी उससे कहती कि तुम्हें मुझे बताना पड़ेगा कि यहाँ पर चल क्या रहा है और तुमने ऐसा क्या किया था जिससे तुम्हें टुमोरो लेंड से निकाला गया फ्रैंक बताता है कि मैंने एक ऐसा विश्कार किया था जिस वजे से मुझे सालों पहले टुमोरो लेंड से निकाल दिया गया और तुम मॉनिटर्स पर धर्ती की जो भी तभाई देख रही हो ये निश्ची तोर पर होगी पर केसी उसकी बातों पर विश्वास नहीं करती और उसके विश्वास ना करने की वज़े से स्क्रीन्स पर जितनी भी धर्ती पर तभाई चल रही होती है वो सब कि सब कम हो जाती है ये देखकर फ्रैंक पूरी तरह से हैरान हो जाता है और अब यहाँ पर रोबोट्स की एक टीम केसी को मारने के लिए आ जाती है लेकिन फ्रैंक केसी को उन खतरनाक रोबोट से बचाता है इसके बाद वो से अपने साथ एक बाट टब में बिठाता है और तबी यहाँ पर एक रोबोट उनके उपर हमला कर देता है पर इससे पहले कि वो इन दोनों को मारता बाट टब हवा में तोब के गोले की तरह उड़ जाता है पूरा घर ब्लास्ट हो जाता है और इनका बाट टब पासी में एक जील पर जाकर गिरता है रसल फ्रैंक ने इसकी तयारी बहले से कर रखी थी अब यहाँ पर एथीना भी आ जाती है जिसे देखकर फ्रैंक बिलकुल भी खुश नहीं होता क्योंकि फ्रैंक और एथीना बच्पन में जब दोस्त थे तो एथीना ने उससे अपने रोबोट होने की सच्चाई चुपाई थी पर फ्रैंक को अब इन दोनों के साथ जाना पड़ता है गाड़ी में इन दोनों के बीच में बहुत आर्गुमेंट्स भी होते है फ्रैंक उससे कहता है कि तुमोरो लेंड में सारे पिंस को डिस्ट्रॉई कर दिया गया था एथीना कहती कि मैं बारा पिंस लेकर भाग गय थी और जो बिन मैंने केसी को दिया था वो आखरी बिन था और एक एक आरण होता है कि टुमोरो लेंड वाले केसी को और एथीना दोनों को मारना चाते है अब ये तीनों के दीनों एक जगा जाते हैं जहां पर एक टेलिपोर्टेशन डिवाइस होता है इस डिवाइस से इनसान एक जगा से दूसरी जगा जा सकता है फ्रेंक यहां पर एथिना से पूसता है कि कैली को क्यों चुना गया वो बताती है कि अभी तक उसने हार नहीं मानी दरसल धर्दी पर लगबग सभी लोग ये मान चुके होते हैं कि धर्दी खत्म हो जाएगी लेकिन कैली को अभी भी विश्वास होता है कि कुछ न कुछ बहतर हो सकता है इसके बाद ये टेलिपोर्टेशन डिवाइस से पैरिज के आईफिल टावर के टॉप में पहुँच जाते हैं जहाँ पर ये एक सीक्रिट रूम के अंदर जाते हैं जिस रूम में कुस्ताव आईफिल जिसने आईफिल टावर बनाया था साथ ही जूल्स वन निकोला टेसला और थॉमस एडिसन की डमीज होती है फ्रेंक कैसी को बताता है कि इन सब ने मिलकर एक फ्यूचर सोसाइटी बनाया थी ताकि विग्यानिक महाँ बिना रोगटो के अविश्कार कर सके इस जगा का नाम रखा गया टॉमोरो लेंड जो की एक दूसरे डाइमेंशन में है और आइफिल टावर लोगों के घूमने के लिए देखने के लिए नहीं बनाया गया बलकि ये एक एंटीना है यहाँ से हम टुमोरो लेंड जा सकते हैं गुस्ताव आइफिल जूल्स वरन निकोला टेसला और थॉमस एडिसन ने ये इसलिए बनाया था ताकि इमर्जनसी में वो यहाँ से टुमोरो लेंड जा सकी पर उन्हें कभी भी इसकी जरुवत नहीं बढ़ी और अफ्रेंक यहाँ पर मशीन को स्टार्ट करता है और मशीन के स्टार्ट करते हैं जमीन के नीचे से एक फ्लाइंग आबजेक्ट निकलता है आइफिल टावर दो हिस्सों में बढ़ जाता है पूरी दुनिया ये देखकर हैरान हो जाती है कि आइफिल टावर दो हिस्सों में कैसे बढ़ गया और अबे तीनों उस फ्लाइंग आबजेक्ट में बैठ कर यहां से दूसरे डाइमेंशन यानि की टुमोरो लेंड पहुँच जाते है जहां पर टुमोरो लेंड का गवर्नर अपने आदमियों के साथ इन तीनों के पास आता है जिसका नाम डेविड है डेविड इन तीनों को धरती पर वापस भीजना चाता है पर फ्रेंक उससे बताता है कि धरती पर मैं तुमारी उस मशीन की जिस मशीन से तुम भविश्य देख सकते हो जिससे मुझे धरती का आने वाला भविश्य दिख रहा था लेकिन जब मैंने ये बात केसी को बताई तो उसने मेरी बात पर विश्वास नहीं किया और जब उसने विश्वास नहीं किया तो वहाँ पर धरती की कंडिशन पहले से बहतर हो गई यानि कि वहाँ पर तभाई दिखना कम हो गई थी डेविड उसकी बात पर विश्वास नहीं करता फ्रैंक उसे कहता है कि तुम खुद अपने आँखों से सब कुछ देख सकते हो यहाँ बर केसी को कुछ भी समझ नहीं आता वो फ्रैंक से पूसती कि मुझे क्या करना होगा फ्रैंक उसे कहता है कि कुछ नहीं बस तुम जैसी हो वैसी रहना इसके बाद यह उस मशीन के पास बहुत जाते हैं जिससे पास्ट और फ्यूचर देखा जा सकता है यह मशीन फ्रैंक ने उस वक्त बनाई थी जब वो टुमॉरो लैंड में था और अब यह उस मशीन को स्टार्ट करते हैं केसी का माइन बहुत तेज होता है इसलिए असानी से वो इस मशीन को आपरेट करना शुरू कर देती है और इन्हें धर्ती का आने वाला कल दिखना शुरू हो जाता है केसी अपने घर को भी देखती है जो पूरी तरह से तबह हो चुका है ये सारी तस्वीरे आज से साथ दिन बात की है जब धर्ती पूरी तरह से खत्म हो जाएगी केसी इस बात पर विश्वास नहीं करती हो कहती कि ऐसा नहीं हो सकता और जैसी वो ऐसा बोलती है पर केसी को एक बात समझ में आ जाती है कि फ्रेंक ने यहाँ पर पास्ट और फ्यूचर देखने की जो मशीन बनाई है उसकी उर्जा बहुत स्यादा है और इसी उर्जा को धर्ती पर भेजते हैं और एक ये कारण होता है कि फ्रेंक धर्ती पर बड़ी आसानी से अपने मॉनिटर पर वो सब कुछ देख सकता है जो डेविड टुमोरो लैंड में देख रहा होता है बस ये सब कुछ देखने के लिए सही फ्रिक्वेंसी की जरुरत होती है और इस मशीन के जरीए जितने भी पिक्चर्स आ रही होती है वो सब भविश्य की तभाई की होती है और सब को यकीन है कि भविश्य अब खत्म होने वाला है और यही सिगनल धर्ती पर जा रहे होती इस सीले धर्ती पर इनसानों को ये तो बता है कि बहुत जल्दी धर्ती खत्म होने वाली है लेकिन वो ये भी माँच चुके हैं कि वो इसमें कुछ नहीं कर सकते क्योंकि सब कुछ पहले से तैह है सीलो धर्थी को बचाने के लिए लिए ना कुछ कर रहे होते हैं और ना ही सोच रहे होते हैं केसी फ्रेंक से कहती है कि अगर हम इस मशीन को यहां पर बंद कर दें तो जो नेगेटिव मेसेजिस यहां से धरती पर जा रहे हैं वो पूरी तरह से बंद हो जाएंगे और इसके बाद इनसान पॉजिटिव दिशा में सोचना शुरू कर देगा वो इस सारी बाते डेविड को बताते हैं लेकिन डेविड उनकी बाद पर ज्यादा ध्यान नहीं देता वो कहता है कि इनसान खुद ही मरना चाते हैं हर रोज मौसम बड़ी तेजी से बदल रहा है गलेसियर्स बिगल रहें लेकिन इनसान इसके लिए कुछ भी नहीं कर रहा हमने इस मशीन के जरिये उनकी दिमाग में ऐसी इमेजिस भेजी जिससे उन्हें पता चल सके कि धर्दी तबाव रही है पर वो कुछ करने की बजाए ये मान गए कि उनका अंत निश्चित है यहाँ पर केसी की बाद बिल्कुल सही होती है धर्दी पर वो लोग जो धर्दी को बचाने के लिए परियावरण के लिए कुछ कर सकते हैं इस मसीन के मेसेजिस के वज़े से उनके दिमाग में पहले से फीड हो चुका है कि धर्दी का अंत निश्चित है इसी लिए कुछ नहीं कर रहे होते अब डेविड इन तिनों को वापस धर्दी पर भीज रहा होता है वो फ्रैंक को अलविदा कहने के लिए उससे हाथ मिलाता है फ्रैंक डेविड के हाथ में लगेवे गैजट के कुछ बटन्स को दबाता है जिससे यहाँ पर वो पोर्टल खोल जाता है जिससे धर्दी पर जाय जा सकता है अब फ्रैंक के बीच में और डेविड के बीच में लड़ाई होना शुरू हो जाती है ये दोनों के दोनों लड़ते लड़ते पोटल से बाहर आ जाते हैं यानि कि ये दोनों के दोनों अब अर्थ पर हैं ये एक सुनसान जगा होती है वहीं टुमोरो लेंड में दिखाया जाता है जहाँ पर अथिना केसी को एक बॉम देती है ये बहुत ही खतरनाक बॉम होता है दरसल ये दोनों इस बॉम से इस मशीन को उड़ाना चाते हैं क्योंकि इसे बंद नहीं किया जा सकता ये बॉम को ओन कर देते हैं पर तब तक रोबोट उस प्रैटफॉर्म को नीचे गिरा देता है जिसके उपर केसी खड़ी होती है जहांसे वो मशीन को ब्लास्ट कर सकती है अब यहां बॉम बॉन हो चुका है और कुछी सेकिंड्स में वो ब्लास्ट होने वाला है इसलिए एथिना पोर्टल का दरवाजा खोलती है और बॉम को भार फिक देती है जहां पर फ्रैंक और डेविड लड़ रहे होती बॉम देखने के बाद यह दोनों के दोनों पोर्टल के अंदर यानि कि टुमोरो लेंड के लिए भागते है और तब ही बॉम ब्लास हो जाता है हाला कि यह दोनों तो अंदर आ जाते है लेकिन डेविड एक बहुत बड़ी मैटल के शीट के नीचे दब जाता है यहां पर एथिना इस भविश्य देखने वाली मशीन में देखती है कि डेविड अगले चंद सेकंड्स में फ्रैंक को गोली मारने वाला है और जैसे फ्रैंक के ओपर डेविड गोली चलाता है एथिना उसके आगे आ जाती है जिस वज़े से फ्रैंक की जान तो बच जाती है लेकिन एथिना का सिस्टम T एक्टिवेट होना शुरू हो जाता है यानि कि वो मर रही है वहीं केसी को दिखाया जाता है जो डेविड के पास जाती है और उससे उसकी गन छीन लेती है यहाँ पर फ्रैंक केसी को एक दूसरी जगा ले जाता है केसी उसे बताती है कि जब तुम छोटे थे और मैं तुम्हें टुमोरो लेंड लाई थी जिसे तुम पर विश्वास था पर जब तुम्हें सच्चा ही पता चली तो तुम मुझसे नाराज हो गए दरसल फ्रैंक भी केसी से बहुत प्यार करता था इसलिए जब उसे पता चला कि वो एक इंसान नहीं बलकि रोबोट है तो उसका दिल तूट किया था अब केसी अपने सेल्फ डिस्ट्रक्शन मोड को आउन कर देती है और वो फ्रैंक से कहती कि मुझे उपर मशीन तक ले जाओ और फ्रैंक जेट पैक पहन कर जो उसने बच्पन में बनाया था उसे उपर ले जाता है और इसके बाद यहाँ पर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है जिससे पूरी की पूरी मशीन पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाती है और वो नीचे डेविड जो फसा हुआ होता है उसके उपर गिरती है जिससे डेविड की मृत्ति हो जाती है इसके बाद दिखाये जाता है कि केसी अपने पिता और अपने भाई के पास जाती है उसके पिता नासा के एंजिनियर है इसलिए उसके पिता और उसके भाई को टुमॉरो लैंड में रहने की अजाज़त मिल जाती है फ्रैंक और केसी अब टुमॉरो लैंड के हैड है यानि कि केसी की जो सोस थी वो बिल्कुल सही थी तो ये थी पूरी कहाने फिल्म टुमोरो लैंड की